आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए एजुकेशनल वीडियो में। आज हम बात करेंगे how to earn money daily using Nifty future. ये Nifty Future आखिर बला क्या है और इसकी इंट्राडे ट्रेडिंग कैसे की जाती है और हम इससे डेली पैसा कैसे कमा सकते हैं, वो भी कम पैसा लगाकर इंट्राडे में। जी हाँ, पूरा विश्लेषण करेंगे, बताएंगे कितना पैसा की जरूरत होगी और बताएंगे कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं। सबसे पहले बेसिक चीजों से शुरू करते हैं, आखिर ये Nifty Future है क्या। तो चलिए अब बात करते हैं Future के बारे में। तो Future जो होता है स्टॉक मार्केट में एक पर्टिकुलर एसेट के अगेंस्ट उसका प्राइस ड्राइव होता है। एसेट क्या होता है? एसेट कुछ भी हो सकता है, जैसे आपका घर हो गया मान लिया, जैसे आपका कोई कार हो गया, या फिर जैसे हम स्टॉक मार्केट की बात करें तो आपकी कोई स्टॉक हो गया, फॉर एग्जांपल रिलायंस का स्टॉक, या फिर कोई कमोडिटी होगी जैसे गोल्ड की कमोडिटी हो गई, या फिर इंडेक्स, यहाँ पर जिसकी हम बात करेंगे निफ्टी की अभी। तो निफ्टी इंडिया का Nifty50 इंडेक्स है, बड़ा, सबसे बड़ा इंडेक्स है, सेंसेक्स के बाद में उसी का नंबर आता है। तो इनको आप Future में ट्रेड कर सकते हैं। इनको डेरिवेटिव्स भी कहा जाता है। ये तो सिर्फ नाम की बात है कि आप कुछ भी कह सकते हैं इनको डेरिवेटिव का मतलब, क्योंकि वो किसी वैल्यू से ड्राइव की गई है उसकी वैल्यू। अब इसका क्या मतलब होता है कि निफ्टी स्पॉट में तो आप ट्रेड नहीं कर सकते, निफ्टी स्पॉट को तो आप इंडेक्स को नहीं खरीद सकते ना बेच सकते, तो इसके लिए उन्होंने इसका एक डेरिवेटिव बना दिया जिसको कहते हैं Nifty Future. उसको आप मंथ ऑन मंथ खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं, जैसा आपको मार्केट का लग रहा है उम्मीद। तो अब अगर हम बात करें यहाँ पर इस Future में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, इसकी एक डेट होती है। तो हर last Thursday of the month एक Future की एक्सपायरी होगी हमारे यहाँ पर। कुछ देशों में उसको मंथ एंड पे भी एक्सपायरी की जाती है, कुछ देशों में ये वीकली भी एक्सपायरी चलता है। तो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग है। हमारे यहाँ पर सिंपल इक्वेशन है, every last Thursday of a month is our future and option expiry date. तो आपको डेट का भी ध्यान रखना है। अब इसमें दो चीज होती हैं, एक होता है प्रीमियम। प्रीमियम का क्या मतलब होता है, आप किसी चीज की वैल्यू से ज्यादा पैसा दे रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको दिखाते हैं लाइव एग्जाम्पल करके। तो अगर आज निफ्टी की बात करें, निफ्टी का स्पॉट जो क्लोज होते होते बंद हुआ है वो करीब बंद हुआ है करीब one eleven thousand nine hundred thirty का। तो देखिए आज इसने 11,930 का बंद किया है, पर ट्रेडिंग कुछ नहीं है इसमें। पर वहीं पे अगर आप निफ्टी अक्टूबर Future को देखेंगे तो इसकी वैल्यू जो बंद हुई है वो ये eleven thousand nine hundred thirty six rupees fifty पैसे। तो मोटा मोटा बोले छह रुपये इसकी वैल्यू से ज्यादा है। इसका क्या मतलब समझ में आता है? प्रीमियम का मतलब कि ये जो उसकी अंडरलाइंग एसेट्स है उससे ज्यादा इसकी कीमत लग रही है। इसका मतलब कि आने वाले समय में हो सकता है यहां पर कुछ लोग बुलिश हैं जो इसको खरीद रहे हैं तेजी से, और ये आगे आने वाले टाइम में आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है। तो इस तरह से इसको प्रीमियम होता है। कभी-कभी क्या होता है, ये डिस्काउंट चला जाता है। जब मार्केट नीचे को गिरता है तो आपको लगता है कि ये डिस्काउंट रहता है तो उसका प्राइस नीचे हो जाता है। अगर एग्जांपल लेके बताएं, देखिए अगर इसका प्राइस 11,930 की जगह पर Future का प्राइस 11,920 होता, 10 रुपए कम होता, तो उसको हम डिस्काउंट कह देते हैं। तो ये तीस जो चीज हो गई बहुत सिंपल हो गई। एक बार फिर से समरी करते हैं। निफ्टी की जो वैल्यू है वो ड्राइव होती है आपकी, Nifty Future की वैल्यू ड्राइव होती है Nifty50 के करंट मार्केट प्राइस से, और इसमें कभी प्रीमियम होता है कभी डिस्काउंट होता है, वो आप अपने ट्रेडिंग के बेसिस पर उसको यूज कर सकते हैं।
अब एडवांटेज क्या है इसमें, आप इसको खरीद भी सकते हैं और सेल भी सकते हैं, कर, बाय भी कर सकते हैं इनिशियली और सेल भी कर सकते हैं, और दोनों तरह से इसमें पैसा कमाया जाता है। ये बहुत अच्छी बात है। इसमें आपको सेलिंग भी अलाउ है, इसमें आपको बाइंग भी अलाउ है। मान लिया आपको लग रहा है कि मार्केट अब क्रैश होने वाला है तो आप उसको बेच सकते हैं Future को, और जब नीचे गिर जाए तो आप उसको सस्ते में खरीद लीजिए। और आपको अगर लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा तो आप उसको खरीद लीजिए, तब वो आपको, आपको प्रॉफिट देगा। अब इसका एग्जाम्पल लेके बताते हैं। अगर हम Nifty 50 की बात करें और Nifty 50 में हम आपको एक दिन का चार्ट दिखाएं तो देखिए सितंबर सीरीज हम क्लियर पता लग गया था सितंबर सीरीज का मार्केट नीचे जाएगा। यहां पर एक बहुत बड़ी कैंडल बनी थी और 70% प्रोबेबल चांस था कि ये नीचे जाएगा। तो हम अपने चैनल पर हर बार बोल रहे थे कि आप शॉर्ट कर सकते हैं इसको। जिसने भी शॉर्ट किया होगा इसको Nifty 50 को, देखिए सितंबर की सीरीज जो बंद हुई है लास्ट थर्सडे 24 तारीख को 10,800 पे बंद हुई है, पूरी सीरीज का लो है। और ये 70% प्रोबेबल केसेस के बेसिस पर आपको कोई चार्ट नहीं देखना है, सिर्फ एग्जाम्पल और हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर हमने अपने चैनल पर बताया था, इससे आपको फायदा कमा सकते हैं। अब वही चीज हमने अक्टूबर में बताई कि अक्टूबर का शुरुआत बहुत पॉजिटिव हुई है, 70% चांस है कि ये ऊपर जाएगा। अब देखिए इसने सितंबर का हाई भी तोड़कर 11,936 पर बंद हुआ है आज। तो ये एक बहुत अच्छा इंडिकेटर होता है जिसको आप आगे आने वाले टाइम के लिए क्लोजली मॉनिटर कर सकते हैं और बाय कर सकते हैं। तो अगर आपको किसी चीज़ की इंफॉर्मेशन है जो हो सकता है दूसरे लोगों को ना हो और आपको कोई अंदेशा है कि मार्केट आज ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, तो उसके हिसाब से आप Future एंड ऑप्शन को काम कर सकते हैं। Future पर्टिकुलरली खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं जैसा आपकी अंदेशा है, और आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। तो शॉर्टिंग क्या होती है? शॉर्टिंग इसको कहते हैं कि मार्केट में अगर आपको पैसा मिल पा रहा है और वहां पर आप क्या करना चाहते हैं कि आपको लग रहा है कि अब ये ज्यादा पैसा हो गया है इसका, अब ये नीचे जाने की उम्मीद है, इसका, इसका भाव ज्यादा बढ़ चुका है, तो आप उसको शॉर्ट कर सकते हैं, यानी कि आप उसको बेच सकते हैं। वहां पर आपके पास नहीं है कुछ भी चीज, आपके पास निफ्टी Nifty 50 नहीं है, पर फिर भी आपने Nifty Future को बेच दिया है, क्योंकि जब भी कोई खरीदता है तो उसके सामने कोई बेचने वाला भी होगा। और लॉन्ग क्या होता है? लॉन्ग का मतलब आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो आपने उसकी Nifty 50 की Future को खरीद लिया है, तो उसको कहेंगे आप लॉन्ग हो गए हैं। अच्छा, Future का मतलब क्या होता है? Future आपको give a right to buy, अगर आप बायर हैं तो आपके पास राइट आ जाता है कि आप खरीद सकते हैं उसको। और it give a contract giving the seller to right to sell, तो आपके पास राइट भी है सेल करने का और आपके पास बाई भी है, अगर आपने बाय या सेल जैसे भी किया अकॉर्डिंगली। और इसका क्या होता है, इसकी एक Future डेट रहती है जिसको आप चेंज नहीं कर सकते, ये एक्सचेंज सेट करता है और ये डेट 3 महीने पहले ही डिसाइड हो जाती है। Generally last Thursday of the month रहती है। अगर मंथ के थर्सडे हॉलीडे है तो वो फिर वेनसडे हो जाएगा, एक दिन पहले उसको एक्सपायरी डेट होती है और प्राइस भी उसका रहता है। अब प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। तो इसमें क्या होता है, आपको एक लॉक इन प्राइस मिल जाता है गिवन एसेट का। तो सपोज आपको लग रहा है मार्केट क्रैश होगा यहाँ से, तो 11,930 पे आपने अपनी Future को बेच दिया है मान लिया, तो आपका जो प्रॉफिट है वो वहां पे रुक गया है। आपके पास जो स्टॉक है उन्हें तो नहीं बेच सकते, पर मार्केट जब गिरेगा तो स्टॉक भी गिरेंगे तो आपको नुकसान होगा, वो नुकसान आप यहां पर भरपाई कर सकते हैं। इस तरह से आपको फायदा मिल सकता है।
कुछ कंट्रीज में क्रूड ऑयल भी चलता है, हमारे यहाँ भी क्रूड ऑयल चलता है, यहाँ पे वीट का भी Future चलता है, तो बहुत सारी चीज़ों का Future चलता है। आप करेंसी का Future कर सकते हैं, यूएस डॉलर का कर सकते हैं, जीबीपी पाउंड का कर सकते हैं, तो जैसे आपको चाहिए Future आप वैसा कर सकते हैं। अब इसमें यह नहीं कि आपकी सिर्फ एक ही शेयर खरीद लें, इसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, इसका लॉट साइज फिक्स होता है। हम बताते हैं कैसे। तो अगर देखेंगे आप यहाँ पर, अगर आप Nifty 50 का देखेंगे तो अगर यहाँ पर आप इसको बाई करना चाहते हैं फॉर एग्जांपल, तो इसका लॉट है 75 का। ये देखिए 75 को हम बढ़ा कर देंगे तो 150, इसके बीच में आप नहीं खरीद सकते, आप एक दो नहीं खरीद सकते। अगला करेंगे 225 होगा, उससे अगला करेंगे 300 होगा, फिर 375 होगा। तो उनका लॉट साइज फिक्स है, आप मल्टीप्लाइड बाय 75 से कुछ भी करते रहिए, उतना आपको चाहिए ये। अब इसमें एक चीज का ध्यान रखिए दोस्तों, इसमें लिवरेज बहुत ज्यादा मिलता है आपको। आप एक चूहे के मुकाबले पैसा देकर हाथी के बराबर कॉस्ट खरीद रहे हैं। बताते हैं कैसे, समझिए लेवरेज का मतलब क्या होता है। तो अगर आपने एक लॉट खरीदा है इसका और आप इसकी डिलीवरी ले रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो आपको डिलीवरी के टाइम पे इसका 1.46 लाख के आसपास आपको पैसा चाहिए, ठीक है। पर अगर आप इसमें कैलकुलेट करेंगे कि अगर आपको देखना है कि कैलकुलेटर के बेसिस पर आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको कितना चाहिए, आपके पास 75 का लॉट है और आप 11936 पर इसको खरीद रहे हैं मान लिया मोटा मोटा, तो आपको कितना बड़ा लिवरेज मिल रहा है इसमें 146936, तो आपको 6 गुना लिवरेज मिल रहा है। तो इसका मतलब अगर प्राइस 10% बढ़ता है तो आपको 60% रिटर्न मिल जाएगा आपके इन्वेस्टमेंट में। ये चीज का ध्यान रखिए, इसी को कहते हैं कि आप एक चूहा देके हाथी को खरीद रहे हैं। ये लिवरेज का फायदा होता है। पर इसका नुकसान भी है दोस्तों, जब अगर लिवरेज में आप अगेंस्ट चले जाते हैं तो हो सकता है जब निफ्टी 10% आपके अगेंस्ट चला जाएगा तो आपका 60% का आपका कॉस्ट भी खत्म हो जाएगा। तो ये चीज आपको समझनी है, दोनों चीजें होती हैं भाई। ब्रह्मा जी ने ब्रह्मास्त्र बनाया है तो जो चलाने वाला है उसको बुद्धि दी है कि तुम सही टाइम पे चलाओगे तो तुम्हें फायदा मिलेगा, अगर तुमने गलत टाइम पे हर जगह इसको चलाओगे तो तुम्हारा भी नुकसान होगा। तो इसका ध्यान रखिए कि आपको हमेशा अपने टाइम से इसको काम करना है और लिवरेज बहुत डेंजरस चीज है, आप प्रोफेशनली हेल्प चाहिए तब आपको मिल सकती है आगे, उसके थ्रू आप काम कर सकते हैं। तो Future को आप किस तरह से काम कर सकते हैं? तीन तरह से काम कर सकते हैं, हेजिंग की तरह से काम कर सकते हैं, स्पेकुलेट की तरह से काम कर सकते हैं और इनकम की तरह से काम कर सकते हैं। तीनों का अलग अलग मतलब है। हेज का मतलब कि आपके पास स्टॉक पड़े हैं, आप बेचना नहीं चाहते उनको, उनको हेज कर दीजिए। स्पेकुलेट मतलब आपको लग रहा है कि किसी अंदाजा लग रहा है कि आपको लग रहा है डोनाल्ड ट्रंप जीतेगा तो मार्केट ऊपर चलेगा, तो आप उसको खरीद सकते हैं Future को। या फिर आपको लग रहा है कि इनकम, रेगुलर इनकम करनी है इंट्राडे में, तो आप उसको खरीद सकते हैं। तो तीनों तरह से कर सकते हैं। पर दोस्तों जैसा हमने बताया क्योंकि लिवरेज प्रोडक्ट है तो इसमें हाई रिस्क है, तो आप अपना अगर रिस्क आपके प्रोफाइल को सूट नहीं करता है तो आप Future में काम मत कीजिए दोस्तों। और एक चीज का हमेशा ध्यान रखिएगा, Future में आपको अपना प्रॉफिट रेगुलरली बुक करना है। जैसे हम एग्जांपल बताते हैं आज का आपको, तो देखिए दोस्तों हमारी उम्मीद क्या थी, हमने अपना Nifty Future में आपको सलाह दी थी आज अपने चैनल पर कि आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं। तो हमने दो वीडियो बनाए थे, एक Nifty Future का, एक बैंक Nifty Future का, उसमें शॉर्ट करने की सलाह दी थी। तो आपने करीब करीब बारह सौ रुपए के आसपास हमने इसको शॉर्ट करने की दी थी और देखिए बारह सौ पाँच का हाई बनाया इसने, ठीक है। और जो हमारा उसका टारगेट था वो करीब ग्यारह सौ नब्बे के आसपास का था। तो ये आपको एग्जैक्टली जैसा हमने बताया वैसा के वैसा मिला, आपको सौ पॉइंट का प्रॉफिट मिला है आज निफ्टी में, अगर आपने हमारा सिर्फ वीडियो देखा होता जिसके थ्रू आपको इतना बड़ा प्रॉफिट मिला है। और ये चीज़ हम अपने इंट्राडे ट्रेड में भी कराते हैं और इसके साथ में हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर बताया है कि आज हमारे एसोसिएट्स को जो हमारे साथ में काम करते हैं, जो हमारे पेड कस्टमर हैं, उनको बारह सौ रुपये मल्टीप्लाइड बाय देयर पोर्टफोलियो, तो उनको इतना फायदा हुआ। आप समझिए जितना आपका बड़ा प्रोफाइल है, उस पोर्टफोलियो है, उतने बड़े से आप उसको मल्टीप्लाई करते रहिए, इतना आपको फायदा हो सकता है इसमें हमारी सर्विस लेने के बाद में। हम एक पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं इसके लिए। पेड सर्विस अगर आपको चाहिए तो एट थाउजेंड रुपीज़ चार्जेस हैं, आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। इसके साथ में आपको स्टॉक मार्केट मेंटरिंग भी मिलेगी। अब देखिए कैश में अगर आप बात करेंगे तो Future में आपको केवल दो लाख तीस हज़ार रुपये चाहिए, जिसकी कैश की वैल्यू आपकी इक्विवेलेंट, एग्जाम्पल देखिए बताया मार्जिन कैसे पता है, करीब करीब दस लाख रुपए का आपको माल उठा सकते हैं। तो ये स्टॉक में मार्जिन थोड़ा कम रहता है, निफ्टी में मार्जिन करीब करीब छह गुना है और यहाँ स्टॉक में मार्जिन करीब करीब आपका चार साढ़े चार गुना है। हमेशा ध्यान रखिए जो इसका प्राइस ड्राइव होता है वो एसेट से होता है, भाव भगवान होता है, उसको हमेशा फॉलो कीजिएगा। और देखिए रिटर्न के बाद में अगर आप देखें कैश में आपको जहां दस परसेंट रिटर्न मिलता है, अगर आपने स्टॉक में इन्वेस्ट किया तो फोर्टी थ्री परसेंट, और अगर आपने इंडेक्स में Future के ट्रेड किए हैं तो आपको साठ परसेंट तक रिटर्न मिल सकता है उसमें। और दोस्तों हमेशा ध्यान रखना, अपना ट्रेड को हमेशा मॉनिटर करके रखो, उसको अनअटेंडेड मत करो। जनरली हम लोग ओवरनाइट पोजीशन को अवॉइड करते हैं अनलेस अनटिल हम लोग बहुत ही बुलिश हैं किसी चीज़ में या बहुत ही बियरिश हैं किसी चीज़ में, तो हम लोग इंट्राडे में ज़्यादा ट्रेड प्रेफर करते हैं और क्योंकि हम उसको टाइम पे मॉनिटर कर सकते हैं। ओवरनाइट पोजीशन हम ना तो खुद रखते हैं ज़्यादातर और ना ही ज़्यादातर अपने क्लाइंट्स को देते हैं। बीस, बीस परसेंट कभी कभी हम लेके जाते हैं ना, एटी परसेंट हमारा पोजीशन खाली रहता है रात के टाइम पे। तो इसको मॉनिटर करना है आपको और प्लान के अकॉर्डिंगली इसको एग्जिट भी करना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन दबाना और हमेशा याद रखना, keep improving from your mistakes, always mistakes को लर्न करने की कोशिश कीजिए। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप सीख रहे हैं और आपके डिजिटल गूगल प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली और साथ में जो आपकी यूट्यूब सर्च हिस्ट्री है उसके अकॉर्डिंगली हमारे चैनल पे से, हमारे चैनल के बारह सौ वीडियो में से गूगल ने आपके लिए चार वीडियो सेलेक्ट किए हैं। आप देखिए आपको कौन सा पसंद आता है, go ahead and click that. अगर कोई भी पसंद नहीं आता है, अगर आप अभी भी सुन रहे हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपने क्या, आपको क्या देखना पसंद है, ताकि हम उसके अकॉर्डिंगली आपकी चॉइस के अकॉर्डिंगली वीडियो बना सकें। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.